आओ झुककर सलाम करें उन्हें जिनके हिस्से में ये मुकाम आता है। किस कदर खुशनसीब है वो लोग, खून जिनका वतन के काम आता है। जय हिंद दोस्तों, आज हम लेके आए हैं आपके समक्ष परमवीर चक्र विजेता Major Shaitan Singh की जीवन गाथा। राजस्थान के बाणासुर के रहने वाले मेजर साहब देश के प्रथम परमवीर चक्र विजेता है। मेजर साहब राजस्थान ही नहीं, भारत ही नहीं, अपितु संपूर्ण विश्व में अपनी शौर्य के कारण जाने जाते हैं। उन्नीस सौ बासठ में एक कंपनी की साथ में मेजर साहब की पोस्टिंग चाइना बॉर्डर के ऊपर थी। एक कंपनी के ऊपर चाइना की ओर से संपूर्ण बटालियन का आक्रमण कर दिया गया। मेजर साहब ने बटालियन का डटकर सामना किया और सामना ही नहीं अपितु संपूर्ण बटालियन को तहस नहस करके मौत के घाट उतार दिया। मात्र 120 लोगों की सहायता से एक 1300 लोगों की चाइना की आर्म को, बटालियन को मौत के घाट उतार दिया। इस बहादुरी को देखते हुए कवि प्रमोद ने एक बहुत सुंदर कविता लिखी, ऐ मेरे वतन के लोगों। इस कविता के अंदर एक पंक्ति आती है, एक एक ने दस दस को मारा, वो Major Shaitan singh Bhati की ही वीरता को समर्पित है, जिसको लता मंगेशकर ने बहुत ही सुरीली आवाज़ प्रदान की है। अब आइए मैं आपको बताता हूँ थोड़ा Major Shaitan Singh के जीवन परिचय के बारे में। आपका जन्म राजस्थान के बाणासुर गांव में हुआ उन्नीस सौ चौबीस में। उसके बाद में युवा अवस्था में ही आपने राजस्थान की जोधपुर रियासत की आर्म्ड फोर्सेस के अंदर ज्वाइनिंग ली। उसमें कुछ समय कार्य करने के पश्चात जब जोधपुर रियासत का भारत में विलय हो गया तो आपको भारत की आर्म्ड फोर्सेस के अंदर दाखिला मिल गया। उसके बाद में आपने भारत की ओर से आर्म फोर्सेस में सेवाएं दी। आपने गोवा विलय के अंदर भी अदम्य साहस दिखाया और गोवा का सफलतापूर्वक भारत में विलय करवाया। उसके बाद में पूर्वोत्तर राज्यों में म्यांमार की ओर से हो रहे आक्रमण और विद्रोह को दबाया और भारत की पूर्वोत्तर राज्यों की सीमा को सुरक्षित किया। उसके बाद में जब इंडिया चाइना वॉर की आकांक्षा थी तब आपका, आपकी कंपनी के साथ में इंडिया चाइना बॉर्डर के ऊपर पोस्टिंग कर दी गई और जहां आपने मात्र एक कंपनी की सहायता से चाइना की पूरी बटालियन का डटकर सामना किया और सभी को मौत के घाट उतार दिया। इस युद्ध के दौरान हालांकि आप और आपकी कंपनी के भी कोई जवान जीवित नहीं रहे, सभी शहीद हो गए, लेकिन ये साहस, ये त्याग, ये बलिदान व्यर्थ नहीं गया और आपको और आपकी कंपनी को भारत ने संपूर्णतया आजीवन अपनी आंखों में विराजमान किया और आपका नाम स्वर्ण अक्षरों में लिखा गया। इस बलिदान का वैसे तो पता नहीं लगता क्योंकि उस समय लगभग वहाँ का परिस्थितियाँ बहुत झकझोर देने वाली थी। माइनस तीस डिग्री के तापमान के अंदर वो युद्ध हुआ था। उसके बाद जब थोड़ा मौसम गर्म हुआ, उस पहाड़ी के ऊपर आवाजाही शुरू हुई, तब कोई गडरिया वगैरह गया उधर और उसने आके रिपोर्ट दी कि वहाँ पे कुछ सैनिक पड़े हैं। तब भारत की रेस्क्यू फोर्सेस, आर्मी की रेस्क्यू फोर्सेस वहाँ गई और वहाँ का मंजर देख के चौंक गई। उस वक्त मेजर के हाथों में उनकी एमएमजी मशीन थी और एक तरफ भारत के 120 जवान शहीद हुए हुए थे और टेकरी के दूसरी ओर चाइना के लगभग 1300 लोग मरे हुए थे। ये मंजर देख के खौफ कोई आम नागरिक आराम से खा जाता। उसके बाद में जब इस चीज़ का पता चला, चाइना को भी पता चला, तो चाइना में हड़कंप मच गया और चाइनीज़ आर्मी ने इंडियन आर्मी से रिक्वेस्ट की कि हमें वहाँ आने दिया जाए और हमारे जवानों के शव हमें लेकर जाने दिया जाए। उसके बाद इंडियन आर्मी ने उनको अलाउ किया और चाइना वहाँ पे आया और उन अपने जवानों के शव लेकर गया। ये चीज़ बताता है कि मेजर साहब ने इंडिया चाइना सीमा की रक्षा की और चाइना भी मानता था कि यहाँ से आगे जाना खतरे से खाली नहीं है, इसलिए पूछ कर आया। Thank you. जय हिंद।